Hey guys, welcome back to my channel Fashion Queen. Friends, I hope आप सब अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो आज मैं आप सबको एक डीआईवाई बताने वाली हूँ जो कि रिंकल्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। फ्रेंड्स, ये जो बाहर की आवाज़ है इसको आप इग्नोर करिएगा, क्योंकि वीडियो बनाते समय अक्सर ऐसा होता है कि गाड़ी की आवाज़ या फिर बच्चों के शोर ये सब आते ही रहते हैं, तो इसको इग्नोर करिएगा। हाँ, तो मैं बता रही थी कि रिंकल्स के लिए आज मैं डीआईवाई बताने वाली हूँ। मैं कोई एक आपको करके दिखाऊंगी और दो तीन, लेकिन मैं मेथड्स बता देती हूँ, मतलब दो तीन डीआईवाई बता दूँगी, आप उसको ट्राई करिएगा। और जो मैं आज लगाने वाली हूँ ये इजी है और बहुत ही ईज़िली मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, मैं बता रही हूँ कि ये कौन-कौन सा है। देखिए, पहले ये बता देती हूँ कि रिंकल्स होते क्यों हैं फेस पे। फ्रेंड्स, अगर हमारी स्किन ड्राई है, जनरली जो रिंकल्स होते हैं वो ड्राई स्किन पे होते हैं। मतलब अगर आपकी स्किन ड्राई है तो उसमें बहुत खिंचावट होती है, मतलब वो स्किन जो है वो आपकी खिंची खिंची सी रहती है और वहाँ पे आपकी स्किन पे लाइंस पड़ जाती है, जिसे हम रिंकल्स कहते हैं। धीरे धीरे बाद में वो फिर स्किन आपकी सिकुड़ने लगती है, तो उसी को हम रिंकल्स बोलते हैं, जिसे हिंदी में झुर्रियाँ बोलते हैं। तो रिंकल्स वही होते हैं। और इसके आ, ये भी है कि अगर आप अपनी लाइफ स्टाइल को हेल्दी नहीं रखते हैं, मतलब आप हेल्दी नहीं खाते हैं, हेल्दी नहीं पीते हैं, तो भी रिंकल्स हो जाते हैं। आप, आ, आप ओवरवेट हो रहे हों तब भी आपके रिंकल्स पड़ेंगे, आप टेंशन ले रहे हैं तब भी रिंकल्स पड़ेंगे। तो बहुत ज़्यादा ये सब चीज़ें होती हैं जिसके कारण हमारे स्किन पे बहुत ही बुरे इफ़ेक्ट पड़ते हैं। बहुत से लोगों की झाइयाँ भी हो जाती हैं। मेरे तो खुद भी पिंपल्स हैं, अभी आपको वीडियो में नहीं दिख रहा होगा क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं मतलब रिंग लाइट से वीडियो बनाती हूँ तो इतना नहीं शो कर रहा है। और तो यही सब मैं बता रही हूँ आपको। मैं जो बता रही हूँ ये बाहर से आप अपनी स्किन को थोड़ा सा नरिश कर सकते हैं, जिससे ये धीरे धीरे कम होगा। एक बारगी तो नहीं, आप दो तीन महीने करोगे तो डेफिनेटली ये कम होगा। तो मैं दो तीन मेथड्स बताऊंगी। और हाँ, आप बहुत ज़्यादा पानी पीजिए जिससे रिंकल्स कम होंगे, मतलब रिंकल्स नहीं लेकिन आपकी बॉडी जो है वो मेंटेन रहेगी, आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स निकलेंगे। तो आप डेली वाटर लीजिए, मतलब डेली वाटर लेने का मतलब है कि आप पाँच से छः लीटर डेली पानी पीजिए। कोई भी एक मौसमी फल डेली खाइए। आप अपनी रूटीन में एक ग्लास गर्म पानी ज़रूर शामिल कर लीजिए और इसमें एक लेमन को स्क्वीज़ करके डाल लीजिए और उसको ज़रूर पीजिए। और हो सके तो जितना ऑयली खाने से बचे, बचिए, गर्मी आ रही है तो अब इसमें बचना ही है। तो यही सब चीज़ें हैं, आप अपनी लाइफस्टाइल को हेल्दी रखिए और बॉडी को अंदर से हेल्दी रखिए तो आपकी स्किन पे ये सब चीज़ें नहीं होंगी। पहले मैं भी बहुत इधर उधर की चीज़ें खाती थी, अब काफ़ी कम कर दी हूँ क्योंकि मेरे भी बहुत सारे पिंपल्स हैं। तो अब मैं जो बताऊंगी, एक तो आपका बनाना DIY mask है, हम्म, बनाना यूज़ होगा, जिसमें आपको सिंपली बनाना को मैश कर लेना है। थोड़ा सा जितनी आपको क्वांटिटी लेना हो अपनी स्किन के लिए, आप अगर नेक पे लगाना चाहते हैं तो मतलब एक बनाना में से हाफ बनाना आप ले लीजिए, उसको मैश कर लीजिए और उसमें एक टीस्पून रोज़ वाटर डालिए, उसको अच्छे से फेंटिए, उसके बाद अपनी स्किन पे लगा लीजिए, जैसा कि मैंने फ़ोटो में दिखाया है। तो उसको आप इस तरह से लगाना है, पंद्रह मिनट के लिए लगाना है। उसके बाद आपको नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद आप कोई भी एक अच्छा मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। मॉइस्चराइज़र वही है, ऑयली है तो जेल मॉइस्चराइज़र लगाइए, ड्राई है तो कैसा भी मॉइस्चराइज़र आप लगा सकते हैं। दूसरा है, आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, उसमें आपको एक विटामिन ई की कैप्सूल डाल लेनी है, मतलब दो टेबल स्पून आप एलोवेरा जेल लीजिए और एक कैप्सूल उसको कट कर लीजिए, उसका जो ऑयल है उसको आप उसमें डाल के अच्छे से मिला के रख लीजिए। ये दो तीन दिन के लिए हो जाएगा। और डेली नाइट में आप फेस को क्लीन कर लीजिए और उसके बाद जो आपने बनाया है एलोवेरा जेल का जो भी क्रीम आपने बनाई है उसको आप डेली लगा के सो जाइए। ऐसा आपको मतलब दो तीन महीने करना पड़ेगा। तीसरा मेथड ये है कि ये वैसे जल्दी कोई करता नहीं है, आप एक अंडा ले लीजिए और उसका जो वाइट वाला पोर्शन होता है, कच्चा अंडा की मैं बात कर रही हूँ, तो उसका जो वाइट पोर्शन होता है वो ले लीजिए, उसको अच्छे से फेंट लीजिए और आपके पास अगर मुल्तानी मिट्टी है तो आधा चम्मच उसको डाल लीजिए, नहीं है अगर आपके पास चंदन पाउडर है तो आप उसको डाल लीजिए। अच्छे से फेंट के फिर वही क्लीन फेस कर लेना है और उसको अप्लाई करना है। उसको अप्लाई करने में बहुत मशक्क़त होती है क्योंकि वो काफ़ी स्लिपरी होता है तो जल्दी लगता नहीं है, तो उसको आपको लगा लेना है और उसी तरह पंद्रह मिनट तक वेट करना है सूखने का, ओवर ड्राई नहीं होने देना है। पंद्रह मिनट तक वेट करना है, सूख जाए। उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए, मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। ये सारे DIY कम से कम आपको दो से तीन महीने करने हैं, तभी आपको रिज़ल्ट मिलेगा रिंकल्स के।
तो इसके लिए आपको बनाना ले लेना है, देखिए जैसे मैं ले रही हूँ, और इसे आपको मैश करना है। आप चाहे फॉक की हेल्प से कीजिए या फिर नॉर्मल स्पून या जिससे भी आप इसे मैश कर सकते हैं उससे आपको मैश करना है। और देखिए वन टीस्पून रोज़ वाटर लेना है, मैंने आल्प्स गुडनेस का रोज़ वाटर लिया है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और इसमें वन टेबल स्पून डालना है, आप मैश करने के बाद डालिएगा, मैंने पहले ही डाल दिया है।
तो इसे अच्छे से मैश करना है डाल के। ये देखिए इस तरह से मैश करना है। फॉक से नहीं हो रहा था तो बाद में मैंने नॉर्मल वाला स्पून ले लिया, उससे किया है। बहुत ही अच्छे से मैश करना है। ये तैयार हो गया, अब आप इसको फेस पे लगा लेना है।
यही मुझे आपको बताना था। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। Take care and bye bye.